आज के इस वीडियो में MS Excel में हम आइटम शीट बनाना सीखेंगे और इसके तहत डिस्काउंट देना और अमाउंट निकालना सीखेंगे। सबसे पहले हम शीट को यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे जो भी हेडिंग है इसका साइज़ हम थोड़ा बड़ा कर लेंगे। और यहाँ पे कॉलम की अगर चौड़ाई कम होती है तो हेडिंग पर क्लिक करके हम इसको ड्रैग कर लेते हैं इस तरह से। इसी तरह से आइटम को भी सिलेक्ट करेंगे, उसका साइज़ हम यहाँ से इंक्रीज़ कर देते हैं और विड्थ बढ़ा लेते हैं। सभी आइटम का हम यहाँ पर रेट टाइप करेंगे, जैसे लैपटॉप कोई है तो तो बत्तीस हज़ार हमने टाइप कर दिया, मॉनिटर हमने पंद्रह हज़ार पंद्रह सौ, प्रिंटर में पंद्रह हज़ार। इसी तरह से हर, हर रेट आइटम का रेट क्वांटिटी हम टाइप कर देंगे। यहाँ पर हमने हर आइटम का रेट और उसकी क्वांटिटी यानी कितने पीस लेना है, इन सब चीज़ों को हमने टाइप कर दिया है। अब हम सीखेंगे अमाउंट निकालना और सभी आइटम के अमाउंट पर डिस्काउंट देना। तो यहाँ पर हम अमाउंट कैसे निकालते हैं, इसके लिए हम अमाउंट वाले सेल पर क्लिक करते हैं। कोई भी फार्मूला Excel में हम इंसर्ट करते हैं तो इक्वल टू का साइन लगाते हैं। फिर यहाँ पर हम रेट का एड्रेस लेते हैं, इंटू का चिन्ह लगाते हैं, स्टार यानी गुड़े का निशान, और क्वांटिटी निकालना है, क्वांटिटी का एड्रेस लेते हैं और इंटर कर देंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे बत्तीस सौ को दस से जब मल्टीप्लाई किया गया तो बत्तीस हज़ार का अमाउंट आपका पड़ा है। ये पंद्रह सौ रुपये का एक मॉनिटर मिलता है, छत्तीस पीस आपके चौवन हज़ार रुपये के मिलेंगे। अब आप सब लोग बता दें, अमाउंट जो निकलता है वो रेट को क्वांटिटी से गुणा करते हुए निकलता है, यानी आप रेट को क्वांटिटी से गुणा कर देंगे तो आपका अमाउंट निकलता है। तो यहाँ पे जो फार्मूला लगाया गया है ये यहाँ पे रेट को क्वांटिटी से गुणा करके किया गया है। अब हम बात करते हैं डिस्काउंट की। तो डिस्काउंट निकालने से पहले हम आप सभी लोग सूत्र बता देते हैं। डिस्काउंट देना होता है तो जितना भी आपका अमाउंट होता है उसमें जितने परसेंट आप डिस्काउंट देना चाहते हैं वो डिस्काउंट परसेंटेज देते हैं और हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं। इस तरह से हमने सीखा कि अगर हमें अमाउंट निकालना है तो रेट को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, और अगर आपको डिस्काउंट निकालना है तो अमाउंट में डिस्काउंट को मल्टीप्लाई करके हंड्रेड से डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि हम मान लेते हैं कि सब पूरे टोटल आइटम पर पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट हमको देना है, तो इसके लिए इक्वल टू का साइन लगाते हैं और अमाउंट का एड्रेस देते हैं। यानी जैसे अमाउंट यहाँ बत्तीस हज़ार है तो हम अमाउंट का एड्रेस दे देते हैं डी टू, इंटू करते हैं। मान लो सब पे हमें पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देना है तो पंद्रह से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। अब इंटर करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि बत्तीस हज़ार का अमाउंट है, उस पर हमने पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया तो अड़तालीस सौ रुपये का आपका छूट मिल जाएगा। इसी तरह से सभी आइटम पर पंद्रह पंद्रह परसेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पर डिस्काउंट आ गया। जैसे कि मॉनिटर आपको चौवन हज़ार का था, बट पंद्रह परसेंट डिस्काउंट के साथ आइटम पर इक्यासी सौ रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। अब बात करते हैं अमाउंट की। तो जो अमाउंट होता है, सॉरी यहाँ पर अमाउंट नहीं होगा, टोटल की बात करेंगे, टोटल निकालना है हमें। तो टोटल निकालने के लिए क्या करते हैं, जितना आपका अमाउंट है उसमें से डिस्काउंट को हम माइनस कर देते हैं। जितना भी आपका अमाउंट है उसमें से डिस्काउंट को हम माइनस कर देंगे। तो यहाँ पे जब हम फार्मूला लगाएंगे तो इक्वल टू का साइन लगाएंगे। अमाउंट का एड्रेस आपका है बत्तीस हज़ार, तो वैल्यू बत्तीस हज़ार है, बट हमें इसका एड्रेस देना है तो अमाउंट है आपका डी टू पे, माइनस का साइन लगाएंगे और डिस्काउंट का सेल सेलेक्ट करके इंटर कर देंगे तो बत्तीस हज़ार से अड़तालीस सौ माइनस हो जाएगा, यानी सत्ताईस हज़ार दो सौ रुपये का आइटम पड़ेगा। तो ये था आपका आइटम सेट और सब पर सेम डिस्काउंट देना, यानी सिंपल डिस्काउंट देने की कंडीशन में हम ये फार्मूला यूज़ करते हैं। पंद्रह परसेंट देना हो या अठारह परसेंट देना हो, इस तरह से हम प्रत्येक आइटम पर डिस्काउंट देकर टोटल निकाल लिए हैं। अब इसके बाद इसको हमें फॉर्मेटिंग करना है तो हम आइटम को सभी सभी सेल को सिलेक्ट करेंगे, आइटम और रेट क्वांटिटी को। फिर इसके बाद हम आते हैं कंट्रोल वन, कीबोर्ड से कंट्रोल वन को प्रेस करेंगे और कंट्रोल वन प्रेस करने के बाद हम सेलेक्ट करेंगे फॉर्मेट सेल और यहाँ पर आएंगे बॉर्डर और सब हमें सीट में चारों ओर बॉर्डर इंसर्ट करना है तो आउटलाइन पर क्लिक करते हैं, करेंगे और यहाँ पर कोई भी जो भी लाइन आप जिस तरह से जिस तरह की फॉर्मेटिंग देना चाहते हैं लाइन ले लीजिए। फिर इसके बाद यहाँ से अगर कोई कलर लगाना चाह रहे हैं आप तो कोई कलर भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ओके कर देंगे और सभी लाइन पर हम क्लिक करते हैं। इससे क्या होता है, जो बॉर्डर लाइन होगी वो भी कलर आ जाएगा। ओके करेंगे तो जो भी आप सीट है आपकी तो उसके चारों ओर बॉर्डर आ जाता है। कलर करना है तो सभी सेल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से जो भी कलर हमें अगर एक साथ देना है तो कलर एक साथ हम देते हैं, बोल्ड कर देंगे तो सीट बोल्ड हो जाएगी। आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी लोग समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कंडीशन वाइज डिस्काउंट देना।